हेलो दोस्तों, आपका स्वागत करता हूँ Taranga Electronics चैनल में। तो दोस्तों आप ये देखिए, ये एक फिलिप्स कंपनी का एक crt Pcb है और ये पीसीबी का अलग से एक फॉल्ट है, ठीक है। तो दोस्तों ये वीडियो शुरू से लास्ट तक देखिए, आपका एक न्यू नॉलेज मिल जाएगा। आ, ये पीसीबी का भी एक फॉल्ट है, जिस फॉल्ट का ऊपर मैं एक वीडियो बनाया वो अलग सा चैसिस था, ठीक है। ये अलग सा चैसिस है, ठीक है। और ये जो चैसिस आप देखिए, ये जो ड्राइवर ट्रांसफार्मर, ठीक है, ये ड्राइवर ट्रांसफार्मर का पास ये जो रेजिस्टेंस देखिए, ये ड्राइवर ट्रांजिस्टर Driver supply का रेजिस्टेंस है, ठीक है। और दोस्तों ये ड्राइवर transistor है और सप्लाई देने का साथ साथ ये Driver supply drop हो जाता है और ये रेजिस्टेंस ओवरहीट हो जाता है। दोस्तों इस तरह जब प्रॉब्लम देखा जाता है तो इसका ऊपर मेरे चैनल पर कुछ दिन पहले, दो चार दिन पहले एक वीडियो बना के देखा है कि ये प्रोसेसर आईसी फॉल्ट है। तो दोस्तों ये पीसीबी का ये प्रोसेसर आईसी फॉल्ट नहीं है, क्योंकि दोस्तों ये एक अलग सा टेक्नीशियन का पीसीबी है, वो मेरा पास भेजा है, वो आईसी भी चेंज करके देखा है और इसका सब कुछ वोल्टेज चेक करके देखा है कि उसका हिसाब से इसका सब कुछ वोल्टेज ओके है। तो चलिए मैं भी एक बार चेक करके देखूंगा कि इसका कौन पोजीशन पर कितना वोल्टेज है। तो फर्स्ट ये जो हीट हो रहा है, ये जो वोल्टेज drop हो जाता है, ये आपको क्लियर करके दिखाऊंगा और इसका जो कुछ सिम्टम आपको दिखाऊंगा कि इसका मेन फॉल्ट क्या है। और ये जो आईसी है, ये आईसी आपको एक बार दिखा देता हूँ, आप देख सकते हो, ठीक है। तो चलिए ये पीसीबी को मैं थोड़ा चेक किया और जो मिला है ये भी आपको क्लियर करके बताने की कोशिश करूँगा। तो तब भी ये एसटी का फाइनल ऑर्डर मैं थोड़ा सा दूर रख देता हूँ और ये बेस बोर्ड को मैं थोड़ा सा दूर रख दिया और ये सी कॉर्ड में कनेक्शन किया, ठीक है। और मीटर का नेगेटिव कॉर्ड मैं यहाँ पर कनेक्ट किया और अब देख सकते हो मैं एक न्यू मीटर, ठीक है, HTC का DM98 ये मीटर लेके <coughs> आपको दिखाऊंगा, ठीक है। <coughs> ये एक न्यू मीटर है। तो दोस्तों चलिए ये पीसीबी का जो सिम्टम फास्ट आप एक बार देख लीजिए, ठीक है। देखिए यहाँ पर इंडिकेटर पर आप फॉलो कीजिए, यहाँ पर इंडिकेटर है, ठीक है। तो चलिए मैं सप्लाई दे देता हूँ, ठीक है। और उसके बाद पहले मीटर को सेट कर लेता हूँ, ठीक है। मीटर को मैं डीसी रेंज पर सिलेक्ट किया, ठीक है। और आपको वोल्टेज चेक करके दिखाऊंगा, ठीक है। तो चलिए सप्लाई दे देता हूँ और इंडिकेटर पर फॉलो कीजिए, ठीक है। देखिए इंडिकेटर ऑन और साथ साथ ये ऑफ हो गया। तो दोस्तों ये जो छोटा सा सिम्टम है, चलिए मैं फिर स्टॉप कर देता हूँ, ठीक है, स्टॉप कर दिया। तो ये जो Videocon का चैसिस जो होता है और जो फिलिप्स का चैसिस होता है, ये सेमी चैसिस देखा जाता है। ये फर्स्ट टाइम सप्लाई देने का आ, बाद ये इंडिकेटर दिख, ऑन देखा जाता है। और ये इंडिकेटर आपको ऑन करने के लिए और स्टैंड बाई ऑन करने के लिए आपको पैनल बॉटम और रिमोट से इसका स्टैंड बाई ऑन करना पड़ेगा। लेकिन दोस्तों ये साथ साथ ऑन हो जाता है, ये फर्स्ट सिम्टम है, ठीक है। तो चलिए कुछ वोल्टेज इस टाइम आपको दिखाऊंगा, ठीक है। और इसका जो पैनल बॉटम में कुछ भी इस टाइम काम नहीं कर रहा है, ठीक है। तो चलिए मैं दोबारा सप्लाई दे के दिखाता हूँ। देखिए सप्लाई दे दिया और ये स्टैंड बाई से ऑन हो गया। और चलिए इस टाइम वोल्टेज आपको जो दिखाऊंगा कि ई एस टी सप्लाई कितना है। देखिए E S T supply dangerous volt, <laughs> ये मीटर इस तरह डेंजर दिखाता है 114 वोल्ट, ठीक है। और इसका ड्राइवर सप्लाई जो रेजिस्टेंस है, ये जो रेजिस्टेंस यहाँ पर कितना वोल्ट है अभी देखिए, ड्राइवर सप्लाई रेजिस्टेंस पर 19 वोल्ट है, 20 वोल्ट के आसपास, ठीक है। और ये जो ड्राइवर कॉयल, ये कॉयल का पिन पर वोल्टेज कितना है, देखिए वोल्टेज गायब हो गया, 0.6 वोल्ट हो गया, ठीक है, 0.6 वोल्ट, ठीक है। ये 0.6 वोल्ट, आप ध्यान से देखिए, ये ड्राइवर कॉयल है और इसका कॉयल का आउटपुट पॉइंट है, ठीक है। ये पिन पर वोल्टेज भी आप देख सकते हो, वोल्टेज गायब हो गया। और दोस्तों चलिए ये जो ड्राइवर कॉयल का रेजिस्टेंस है, यहाँ पर भी वोल्टेज आपको एक बार दिखाता हूँ, दोबारा दिखाता हूँ, ठीक है। ये जो सॉरी ड्राइवर सप्लाई का जो रेजिस्टेंस, ये रेजिस्टेंस का वोल्टेज दोबारा दिखाता हूँ। तो दोस्तों देखिए इस टाइम 22 वोल्ट देखा जाता है। तो चलिए कोई बात नहीं, दोबारा मैं ड्राइवर सप्लाई पिन पर देखता हूँ, ये ड्राइवर सप्लाई पिन, ठीक है। और यहाँ पर वोल्टेज देखिए 0.7 वोल्ट, ठीक है। तो चलिए ये जो वोल्टेज आपको दिखाया, ये रेजिस्टेंस बहुत ही ओवरहीट हो जाता है। तो कुछ वोल्टेज आपको चेक करके दिखाऊंगा कि देखिए इसका ये स्टैंड बाई ऑन होने के बाद जो 5 वोल्ट ये ट्रांजिस्टर से आउटपुट होता है, देखिए यहाँ पर 5 वोल्ट अभी ओके है, 5 वोल्ट ऑन हो गया। तो चलिए आपको डायरेक्ट दो सप्लाई वोल्ट दिखाऊंगा, ये ये जो आईसी का, ठीक है, आईसी का दो सप्लाई वोल्टेज आपको दिखाता हूँ। दो नंबर पिन पर 5 वोल्ट आना चाहिए, ठीक है। ये दो नंबर पिन पर देखिए 5 वोल्ट ओके है, 4.8, ठीक है। और इसका तीन नंबर पिन पर जो वोल्टेज आना चाहिए 8 वोल्ट, ठीक है। तो देखिए इसका 8 वोल्ट ओके है। तो क्या लगता है इसका फॉल्ट क्या है? और ये जो signal line H out signal, ये देखिए यहाँ पर वोल्टेज 0.7 वोल्ट, तो दोस्तों यहाँ पर 0.4 वोल्ट का आसपास होना चाहिए। तो चलिए ये जो सप्लाई रेजिस्टेंस मैं एक बार ओपन करके आपको दिखाता हूँ। मैं सप्लाई ऑफ कर देता हूँ। तो चलिए वो रेजिस्टेंस को ओपन करके आपको एक बार दिखाऊंगा क्या रिजल्ट आता है। दोस्तों देखिए ये जो एच आउट सिग्नल जो मेन प्रोसेसर आईसी से आता है, बीच में जो रेजिस्टेंस है, ये रेजिस्टेंस का पॉइंट मैं ओपन कर दिया और ये रेजिस्टेंस ड्राइवर transistor का बेस पिन पर आता है, ठीक है। और ये जो मिडिल पिन transistor का ये कलेक्टर पिन है, ये पिन पर ड्राइवर कॉयल से सप्लाई आता है, ठीक है। और नीचे ये transistor का ग्राउंड पिन होता है, ठीक है। तो चलिए मैं इस टाइम सप्लाई देता हूँ और इंडिकेटर पर आप फॉलो कीजिए, ठीक है। देखिए सप्लाई दे दिया, फिर ये स्टैंड बाई से ऑन हो गया। और इसी टाइम ड्राइवर सप्लाई पर वोल्टेज आप देखिए, ये ड्राइवर कॉयल है, ठीक है। ये पिन पर वोल्टेज गायब था, अभी देखिए ये पिन पर वोल्टेज 24 वोल्ट आ गया, ठीक है। और दोस्तों देखिए ये जो ड्राइवर कॉयल, अब देखिए ध्यान से, ये जो रेजिस्टेंस है, ये रेजिस्टेंस का पहले कितना वोल्ट था, ये देखिए 22 वोल्ट का आसपास मिला, अभी देखिए 24 वोल्ट, क्योंकि ये जो लोडिंग ये अनलोड कंडीशन पर हो गया। और ये transistor का पिन पर ये वोल्टेज जाता है, ये जो ड्राइवर transistor इसका बेस पिन पर, ये बेस पिन पर भी वोल्टेज आप देखिए 24 वोल्ट ओके है। तो दोस्तों इस टाइम आप देखिए ये जो बेस सिग्नल, बेस पर जो सिग्नल आता है आईसी से, ये पिन पर कितना वोल्ट है आप देखिए, ये पिन पर वोल्टेज देखिए 2.9 वोल्ट, ठीक है। तो क्या लगता है ये आईसी का फॉल्ट है क्या, ये आईसी का फॉल्ट है क्या? लेकिन दोस्तों ये आईसी वो दोस्त ने चेंज करके देखा है, ये आईसी का फॉल्ट नहीं है। दोस्तों देखा, देखिए मैं जब इस टाइम चेक करके देखा है सब कुछ, ये जो मेमोरी आईसी आठ टांग का, ठीक है, मेमोरी आईसी का देखिए ये सप्लाई पिन है, ठीक है। ये सप्लाई पिन पर वोल्टेज देखिए ओनली वन वोल्ट। अब ध्यान से देखिए मेमोरी आईसी का सप्लाई पिन पर वोल्टेज वन वोल्ट। अब ध्यान से देखिए ये मेमोरी आईसी के ये पिन सब नेगेटिव है और ये ऊपर ऊपर वाला दो एस सी एस डी है और उसका बाद ये नेगेटिव ग्राउंड का साथ कनेक्शन है और ये सप्लाई पिन है, ठीक है। आपको क्लियर करके मैं दिखाने के लिए कोशिश करता हूँ। देखिए ये सप्लाई पिन है, यहाँ पर वोल्टेज कितना देखिए वन पॉइंट, ठीक है, वन वोल्ट। तो ये जो लाइन जाता है देखिए ये बीच में एक कॉयल है, देखिए ये कॉयल ओके है। और ये वोल्टेज कहाँ से जाता है देखिए ये ये पोजीशन पर दो transistor है। अब देखिए यह पोजीशन पर दो transistor है, तो ये transistor के ये पिन से वोल्टेज आउटपुट होता है, ठीक है, ये पिन से। और यहाँ पर वोल्टेज देखिए सेमी वोल्ट है। तो क्या लगता है, तो ये transistor, दोनों transistor को अच्छा करके देखना पड़ेगा और इसका जो बायसिंग पार्ट्स सब कुछ अच्छा करके देखना पड़ेगा। चलिए मैं थोड़ा सा चेक करके आपको दिखाता हूँ। तो दोस्तों ये पोजीशन जो होता है ये फाइव वोल्ट सप्लाई का लाइन है। ये लाइन से फाइव वोल्ट डायरेक्ट ये मेमोरी आईसी का आठ नंबर पिन पर जाता है। तो ये लाइन का अच्छा करके चेक करने के बाद जो देखा है, ये लाइन सप्लाई लाइन का साथ एक डायोड है, ठीक है। ये पोजीशन पर एक जेनर डायोड है। तो दोस्तों ये डायोड पूरा शॉर्ट नहीं है, हल्का सा शॉर्ट है और ये शॉर्ट होने का बजाय ये जो फाइव वोल्ट ये ड्रॉप हो जाता है। ये डायोड आपको मेजर करके एक बार दिखाऊंगा। चलिए ये डायोड ओपन करके आपको एक बार सप्लाई देके दिखाऊंगा। और ये जो लाइन मैं ओपन करके रखा है बेस सप्लाई, ये लाइन को मैं अभी इस टाइम कनेक्शन कर देता हूँ, ठीक है। तो चलिए मैं ये रेजिस्टेंस को कनेक्शन कर देता हूँ। आप थोड़ा सा रुकिए, ये रेजिस्टेंस को कनेक्शन कर दिया और ये फाइव वोल्ट जो सप्लाई मेमोरी आईसी पर जाता है, ये लाइन का डायोड मैं ओपन कर दिया। तो चलिए इस टाइम आपको जो दिखाऊंगा कि आप इस टाइम इसका इंडिकेटर फॉलो कीजिए, ठीक है। मैं सप्लाई दे देता हूँ। तो देखिए जब मैं सप्लाई दे दिया इसका इंडिकेटर रुक गया। फर्स्ट टाइम जो आपको देखा है ये इंडिकेटर साथ साथ ऑन हो जाता है, ठीक है। इस टाइम ये इंडिकेटर रुक गया। तो चलिए इस टाइम वोल्टेज आपको दिखाऊंगा, ठीक है। ये जो transistor का ये पिन से जो वोल्टेज आउटपुट होता है फाइव वोल्ट, देखिए अभी ये पिन पर वोल्टेज फाइव वोल्ट आ गया। और ये वोल्टेज कहाँ पर जाता है देखिए, ये जो मेमोरी आईसी है, ये जो मेमोरी आईसी का आठ नंबर पिन, ये पिन पर वोल्टेज देखिए अभी फाइव वोल्ट आ गया, ठीक है। और दोस्तों ये तो साथ साथ स्टैंड बाई ऑन हो जाता है फर्स्ट टाइम जो आपको दिखाया। इस टाइम देखिए इसका दो नंबर पिन पर जो फाइव वोल्ट फर्स्ट आ गया, ये देखिए अभी फाइव वोल्ट नहीं है, ठीक है। और तीन नंबर पिन पर जो साथ साथ आ गया, ये पिन पर भी एट वोल्ट अभी नहीं है, ठीक है। तो चलिए इसको स्टैंड बाई ऑन करना पड़ेगा। और इसका पहले आप देखिए ये जो ड्राइवर सप्लाई का वोल्टेज ड्रॉप था, ठीक है, ये जो ड्राइवर सप्लाई वोल्ट अभी ये स्टैंड बाई मोड पर है, तो इस टाइम देखिए ये driver supply voltage ten volt, ठीक है। आप फॉलो कीजिए, टेन वोल्ट है driver supply voltage ten volt. तो ये ड्रॉप था, अभी तो ड्रॉप नहीं हो रहा है, तो और क्या फॉल्ट है। स्टैंड बाई से ऑन करने के बाद लगता है इस सेट ऑन हो जाएगा। और ड्राइवर सप्लाई का देखिए ये ड्राइवर कॉयल का आउटपुट पॉइंट पर वोल्टेज अभी टेन वोल्ट है, ठीक है। तो चलिए ये पीसीबी को स्टैंड बाई से ऑन करना पड़ता है। देखिए दोस्तों स्टैंड बाई से मैं ऑन कर देता हूँ, आप फॉलो कीजिए। देखिए मैं स्टैंड बाई से ऑन किया, ये तो स्टैंड बाई ऑन हो गया। लेकिन दोस्तों थोड़ा सा सिम्टम आप देखिए, इंडिकेटर एक बार, दो बार, और दोस्तों देखिए तीन बार ब्लिंक प्रॉब्लम आ गया। तो ये कौन सा फॉल्ट है? तो दोस्तों ये जो अलग सा फॉल्ट है ये स्टैंड बाई मोड पर चला जाता है तीन बार ब्लिंक करने का बाद। तो दोस्तों इस वीडियो में आपको Driver supply drop जो प्रॉब्लम ये रिपेयर करके दिखाया और ये चेसिस का एलईडी थ्री टाइम ब्लिंकिंग जो प्रॉब्लम इसको पर अलग से एक वीडियो बना देगा। आपका दिमाग में ये फॉल्ट आएगा तो ये कौन सेक्शन से हो सकता है, आप ज़रूर कमेंट कर सकते हो। नेक्स्ट वीडियो में मैं ये प्रॉब्लम रिपेयर करके आपको देखूंगा। तो दोस्तों मैं तो भूल ही गया कि ये जो डायोड में शॉर्टिंग मिला ये ओपन करके रखा है। तो चलिए ये डायोड एक बार मेजर करके आपको दिखाऊंगा और पीसीबी को उल्टा करके भी आपको एक बार दिखा देता हूँ। आप देखिए ये जो ट्रांजिस्टर का पास जो डायोड शॉर्टिंग मिला, अब देखिए ये पोजीशन का ये डायोड है, ये जो डायोड शॉर्टिंग मिला ये डायोड है और ये डायोड को मैं ओपन करके रखा है। चलिए मैं मीटर लेके आपको चेक करके एक बार दिखाता हूँ क्या रिजल्ट आता है ये डायोड का। देखिए मैं क्वान्टिटी मोड पर रखा है, चलिए मैं डायोड मोड पर आपको दिखाता हूँ। देखिए डायोड मोड पर है, ठीक है। और अब देखिए ये डायोड क्या रीडिंग देता है, देखिए पूरा शॉर्ट नहीं है, ये देखिए इस तरह रीडिंग 81, ठीक है, सॉरी 0.081, ठीक है, 81। और ये मीटर कॉट को घुमा के मैं आपको दिखाता हूँ। देखिए दोनों साइड से क्वांटिटी नहीं होना चाहिए। देखिए दोस्तों, देखिए दोनों साइड से क्वांटिटी दिखा रहा है, तो ये डायोड शॉर्टिंग है। तो एक बार बार्जर रेंज पर रख के मैं देख लेता हूँ कि बार्जर पूरा शॉर्टिंग है कि नहीं। देखिए दोस्तों ये पूरा शॉर्टिंग नहीं है, आप देख सकते हो बार्जर नहीं बाज रहा है, ठीक है। 64 ओम्स का आसपास देखा जाता है। और मीटर कट को घुमा के मैं दिखाता हूँ, देखिए ये 64 ओम्स, ये शॉर्टिंग है लेकिन 64 ओम्स हो गया। तो ये पोजीशन को डायोड को चेंज करना पड़ेगा। तो लगता है दोस्तों ये 5 वोल्ट का जेनर है, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट वीडियो आप ज़रूर दे आपको बना देगा वो जो three time three time blinking problem के ऊपर, ठीक है दोस्तों। तो वीडियो पूरा देखने के लिए आपको thank you देता हूँ।